ठीक है Functions क्या क्या है Framing, Physical Addressing, Flow Control, Error Control Access Control Framing की जाती है ठीक है, उसमें Header और Trailer लगाया जाता है Physical Addressing की जाती है Physical Address means MAC Address MAC Address उसमें लगाया जाता है Flow Control लगाया जाता है क्योंकि वहाँ पर constant data rate होना चाहिए दोनों का तभी हम लोग वहाँ पे successfully data transfer कर पाएंगे अगर server और client दोनों के बीच में अगर हम लोग जो data rate है जो लगाए है मान लोग अलग अलग है तो वहाँ पे बहुत मुश्किल होता है कि हम लोग कोई भी data send कर पाएं ठीक है उसके पाद error control error control में क्या होगा जितने भी stream of bits में error होंगे ठीक है उसकी cyclic redundancy check होगी कोई data duplication नहीं होना चाहिए ठीक है और जो frame है वो सही सही बनना चाहिए उसमें कोई भी error नहीं आना चाहिए ठीक है access control में वैसी होता है जो भी devices connect होते हैं सारे के सारे बराबर access कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं वहां से data synchronization हो रहा है कि नहीं हो रहा है data transmit हो रहा है कि नहीं हो रहा है तो वो सारी चीजे चेक की जाती है कि तो थीक है नेक्स्ट आते हैं network layer पे ठीक है हमारा frame create हो चुका है उसमें ip address mac address लग चुका है error free है ठीक है कोई errors नहीं है उसमें थार्ड लेर में क्या की जाती है उसकी addressing की जाती है device addressing और location भी वहां पे डाला जाता है ठीक है इसके function पर आते हैं तो लिंक करेगा उसको ठीक है second addressing की जाती है addressing मींस उसमें physical addressing और लॉजिकल addressing दोनों की जाती है मतलब वहां source का IP address destination का IP address source का mac address destination का mac address ठीक है दोनों के दोनों उसके header पे लगाया जाते हैं ठीक है सेकंड थर्ड होता है routing इसका मतलब जो route वहां पर बनने हैं जो बहुत सारे multiple path होते हैं किसी भी एक network में कौन सा best optimal path होगा उस data को transmit करने के लिए ठीक है वो decide की जाती है network अब जो फ्रेम्स हमारे बने हुआ है जो हम लोग bit of stream से हम लोग यहां पर क्या किये है सुरी stream of bits से हम लोग क्या कि फ्रेम तयार किये उसमें हम लोग addressing की रूटिंग कर लिए वह सारे को मिला के एक पैकेट बना दिया जाता है जिसको हम लोग अपर लेयर पर भेज़ेंगे तो पैकेट कैसे बनाया जाता है internet प्रोटोकॉल के थ्रू आए पी के थ्रू हम लोग उसमें पैकेट बनाते हैं तो यह चार फंक्शन थे network लेयर के कि नेक्स्ट आते हम लोग हम लोग का जो ओवरॉल कि पैकेट बन चुका है अब आजाते हम लोग टांस्पोर्ट लेयर पर टांस्पोर्ट लेयर जो होता है वो भी एक बार एरर चेक करता है कोई भी उसमें डुप्लिकेशन नहीं होना चीए उस पैकेट के अंदर में ठीक लो कोई भी एक डेटा है वो एड़ टाइम पूरा एक साथ सेंड नहीं होता है उसको पार्ट-पार्ट में डिवाइड किया जाता है सेगमेंट में डिवाइड होगा उसके बाद ही वो किसी भी नेटवर के थूँ सेंड होता है ठीक है तो यहां पर दो प्रोटोकॉल काम करते हैं ट्रांस्पोर्ट लेयर पर सबसे पहला होता है जिसके सेंड करेंगे उसके बाद ही बाद आप ना कनहर जाता है अगले सिस्टम में वो कीारिसीव ओगा अगला सिज्टम जो है उसको वो एकनॉलेज़मेंट सेंट करेगा कि आपने जो डेटा सेंड किया था वो मुझे मिल गया है सकस्सलिविव उसारे के सारे सेगेमेंट मिल गएंगया है वह एकनौलेज करेगा तो यह Char nos fortune पूरा का पूरा वॉर्कि जिसमें कोई भी connection established नहीं होता जो भी हम लोग को data send करना होता है डायरेक्ली हम लोग send कर देते हैं कोई सवाल जवाब पुछ भी नहीं होता जैसे रेडियो हम लोग सुनते है रेडियो रेडियो ब्रॉडकस्टिंग क्या होती कि वहां से बोलते जारे कौन सुन रहा है सुन र देटाग्राम प्रोटोकॉल तो दोनों प्रोटोकॉल्स यहां पर काम करते हैं तो अब इसकी फंक्शन पर आते हैं हम लोग यहां पर फंक्शन से क्या सर्विस पॉइंट एड्रिसिंग तो सगमेंटेशन एंड रीएसेमली connection कंट्रोल फ्लो कंट्रोल एरर कंट्रोल थे कि सर्विस पाइडिसिंग मतलब क्या होता है वही जो हम लोग लगाते हैं और साथ में यहां पर पॉर्ट नंबर भी बताते हैं कि किस एप्लिकेशन से वह निकला है और इसका पॉर्ट नंबर क्या है ठीक है तो यहां मान के चलो उसका सॉकेट क्रियेट होता है क्या क्रियेट होता है सॉकेट क्रियेट किये जाता है मतलब सॉकेट के डिवाइड करते हैं और जो receiver end वहां पर reassembly होती है तिक है connection control होता है क्योंकि जब तक connection बना हुआ है तब तक वह data transmit हो रहा है या फिर हम लोग transmit कर पा रहे हैं और receive कर भा तिक है flow control भी होगा क्योंकि वहां single link बनता है और single link में यहां पर हम लोग flow control को भी check करते हैं ताकि हम लोग का data rate जो रहे है वो same रहे और हम लोग अच्छे से transmit कर पाया और receive कर पाया Error control भी होता है Error control जो होता है और data link layer में भी होता है और यहां पर यहां पर packet की error control error check होती है है वहां पर stream of bits की होती है ठीक है यहां पर जो packet लगाया गया है packet बनाया गया है उसको IP addressing ठीक है port number और यह सारी चीज़े चेक की जाती है ठीक है session layer में session create होते है dialogue control synchronization presentation layer में उसको present किया जाता है ठीक है translation और encryption यह तो latest मैंने बताया था तो याद होगा ठीक है और data compression भी उसके जाता है ठीक है application layer में भी यहां पर file transfer mail service और directory service ठीक है तो यह है पूरे OSI model ठीक है उसमें seven layers और उसके